Hello everyone, my name is Aditi and welcome to my YouTube channel आज हम पढ़ेंगे chapter number 6, Rural Administration मतलब जो हमारा ग्रामिर्ड इलाका है भारत का, वहाँ पर प्रशासन किस तरह से चलता है? ठीक है? So, Rural Administration होता क्या है? To manage disputes in rural areas मतलब जो rural areas हैं, वहाँ पर disputes को manage करना है, disputes को solve करना है Right? तो सबसे पहले हम इसी के अंडर बात करेंगे, पुली स्टेशन की अब पुली स्टेशन जो है, इसका क्या काम है? जो भी rural या urban areas में disputes हो रहे हैं, उनको solve करना, mainly rural areas में अब जो पुली स्टेशन है, इसके reach कितनी है? इसका area कितना है? So, it has a fixed area under its control पुली स्टेशन का power जो है, वो कितने area में रहेगा? वो fix होता है Area इनका fix होता है ठीक है? Next आता है work अगर कोई भी इनसान जाके complain करता है पुली स्टेशन में तो उस report को lodge किया जाता है as FIR The report lodge is called FIR और FIR के full firm क्या है? First Information Report फिर बताया है कि जो SHO होता है He is the in charge of every police station हर police station का in charge होता है एक वो SHO होता है मतलब station house officer और वो police चीजों के चानबीन करता है यह हमने पढ़ा police station के बारे में अब next हम पढ़ेंगे maintenance of land records अब जो land records हैं उनको maintain करना है गाउं में तो कैसे होगा कि आपने सुना ही होगा गाउं में जो है land को लेकर काफी ज़दा disputes चलते रहते हैं तो इसी के regarding अब हम यहाँ पर बात करेंगे देखे land को measure करना और पुरग पुरा land record रखना यह किसका काम होता है? यह काम होता है पटवारी काम ठीक है? measuring land and keeping land records is the main work of पटवारी अब different names से पटवारी के जो post है इसे जाना जाता है इसे किनी states में लेखपाल कहा जाता है कहीं पे कानुंगो कहा जाता है और कहीं पे village officer कहा जाता है ठीक है अब जो पटवारी है वो maintain करता है और update करता है village के record कि कौन से जमीन किसके नाम पे है किसकी जमीन के boundary कितनी है किसी एक person के बाद किसकी जमीन start होती है यह सारी details किसके पास होती है पटवारी के पास होती है अब हम पढ़ेंगे functions of पटवारी अब हमने यह तो पढ़ेंगे कि पटवारी का काम क्या है ठीक है उसे land record को maintain रखना है गाउं में अलग-लग नाम से जाना जाता है अब हम पढ़ेंगे कि उसके काम क्या है उसके functions क्या है पहला है collection of land revenue from farmers जो किसान होते हैं उनसे revenue को collect करना ठीक है पटवारी के अंडर जो भी area आता है वहाँ पे कौन-कौन सी crops यानि फसलें जो है वो बोई गई ठीक है उस सब की information पटवारी करवाना सरकार को यह जो हैं दो main काम होते हैं पटवारी के पहला है collection of land revenue from farmers and second है providing information to the government about the crops grown in the area right अब हमने police station के बार में पढ़ लिया हमने land records को कैसे maintain करना है और कौन maintain करता है पटवारी maintain करता है वो पढ़ लिया अब हम next पढ़ेंगे the Hindu Succession Amendment Act 2005 so इस act के अंडर क्या changing होई है वो हम पढ़ेंगे काफी ज़्यादा interesting है यह देखिये जो नया Hindu law आया है Hindu law भी नहीं कह सकते है जो यह नया law आया है Hindu Succession Amendment Act 2005 इसके अंडर बेटे, बेटियां और मा यानि sons, mothers and daughters इन सबको equal share मिलेगा land में पहले क्या होता था कोई भी जमीन है, property है, घर है वो सारी के सारी property आगे बेटे को चली जाती थी बेटों के, बेटियों के और जो mother है उसके बीच में ठीक है तो यह काफी न्यूज में भी था आपने सुना होगा कि अब बेटियों को भी जमीन में हक मिलेगा, बेटियां भी जमीन में हक मांग रही है तो यह सब जो है किसके अंडर है The Hindu Succession Amendment Act 2005 Act का नाम आपको पता होना चाहिए उसके बाद हम पढ़ेंगे Management of Land of Village This is the last subtopic of this chapter अब जो Land है Village उसको Manage कैसे किया जाता है अब हमें वो पढ़ना है तो इंडिया में जितनी भी states हैं उनको डिवाइड किया गया है districts में जितने भी districts हैं उनको डिवाइड किया गया है तहसील में जो district का head होता है वो उसे हमने नाम दे दिया है district collector और जो तहसील का head होता है उसे नाम दे दिया हमने या तो revenue officers या तहसीलदार्स अलग-अलग areas में जो भी चलता है ठीक है अब जो पटवारी का work होता है वो तहसीलदार देखता है ठीक है तो इस तरह से गाउं की land भी manage हो गई पटवारी जो भी report देगा तहसीलदार को submit कराएगा तहसीलदार district collector को करेगा district collector सरकार को करेगा इस तरह से हम कह सकते हैं directly और indirectly जो भी गाउं की land है village land है उसका पूरा को पुरा रिकॉर्ट सरकार के पास है सरकार डिरेक्ट नहीं कर रही है बट उनके करमचारी जो है वो कर रहे हैं पूरा को पूरा रिकॉर्ट रख रहे हैं उसे maintain कर रहे हैं ठीक है So this was all about the chapter हमारा chapter हो गया है complete and I think जो भी आपको समझाया आपको अच्छे समझाया हो अगर आपको कोई भी feedback देनी है आप comment section में जाकर देख सकते हैं और यह मारा chapter number 6 जो है rural administration हमने पूरा का पूरा पढ़ लिया है मैंने कोशिश की है कि मैं अच्छे से और easy से easy way में समझाया हो कि आपको कोई confusion ना हो and अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो और सब कोच अच्छे से समझाया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल भी न भूले बेल इकन को प्रेस करें वीडियो को लाइक करें वीडियो का लिंक शेर करें अपने फ्रेंज के साथ and that's it guys अम इलिंगे next video में with the chapter number 7 of this book so that's it and see you soon